नमस्कार, कल्यूक पर्थम चरण में आपका स्वागत है, किंता से अपनी ही चतुराई नश्ट होती है। तो मित्रों, आप विडियो के थमलेल में देखते होगे या देखे होगे। लिखा रहता है, कि रातो रात मला माल हो जाओगे। पैसा गिन्ते गिन्ते ठक जाओगे। तो मित्रों, ऐसा कोई टोटका परियोग नहीं है, जिसके करने से ऐसा हो जाए। मित्रों, किस्मत अपना अपना है, सबका किस्मत और भागे ये एक समान नहीं है। यह दुनिया गरीबी और अमीरी का है। दस अमीर तो कोडोरो गरीब। ऐसी जो है विधी विधान है। मित्रों हमारे पास इतना पुष्टक है, लेकिन किसी में यह विवरण नहीं मिलता है। मित्रों कहा गया है कि जहाँ धन रहता है, वहीं धन दोड़ के जाता है। तो मैं उधारन के लिए आपको बता रहा हूं कि दिपावली जैसे सुब आउसर पर मिठाई की सबसे ज्यादा खरीदारी लोग करते हैं। और दिपावली के समान का भी खरिदारी करते हैं तो आप देखें होगें कि मिठाई के दुकान पर काफी पूजी लगाकर हलुआई तरह तरह का मिठाई बनाकर रखता है और दिपावली के आउसर पर इतना उसकी विक्री होती है कि वह बेच कर माला माल हो जाता है और हम लोग अपना जेव खाली करके घर आ जाते हैं तो इसलिए कहा गया है कि जहां धन रहता है वहीं धन दोड़ के जाता है तो मित्रों यह तक कुछ रही समझदारी की बात अब हम एक छोटे से उपाए के उपर साथियों आपने कहीं से भी देखकार सुनकर अगर कोई टोड़का प्रयोव सिद्ध किये हैं कोई पवधे का जड़ हो या किसी फल हो या कोई तंतरिक जड़ी बूटी हो अगर सिद्ध करके घर में रखे हैं अगर उससे कई गुना अधिक तक्तवार बनाना चाहते हैं और आप उससे भरपूर सफलता उठाना चाहते हैं तो हम जो बता रहा हूं इस उपाय को आप जरूर कर लिजिए तो मित्रों जो सिद्ध करके आप रखे हैं उस बूटी को पुर्णीमा के दिन पुर्णीमा मित्रों महिने में एक बार आता है और चादनी रात के अंतिमुआ दिन को पुर्णीमा बोलते हैं तो मित्रों पुनीमा के दिन चंदर्मा के अंदर इतनी शक्तियां होती है कि इससे बड़े बड़े रोग भी दूर हो जाते हैं और जो कोई बस्तू को तक्तवार बनाना होता है तो चंदर्मा को प्रकास दिखाया जाता है यह पहले जवाने में किया जाता था तो मित्रों अगर आप भी तक्तवार बनाना चाहते हैं तो पुनीमा के रात्री में अपने छत के उपर या जहां भी आपका सुविधा हो यानि कि खूला आस्मान दिखाई देता हो उस बूटी या फल जो भी सीदिकिये हैं उसको रात भ के लिए बाहर रख दें और फिर सुबह उठकर उस चीज को घर में लाकर धूप बती दिखाकर फिर जहां आप रखते थे या रखना है उसे रख दें अब दखें मित्रों इस बिदी से उस बुटी या फल का दस गुना ताकत बढ़ जाएगा तो मित्रों यह सब पुराने जबाने में लोग किया करते थे वो भी राजा महराजा उन लोगों के पास मरी होती थी तो उस मरी को पुनीमा में घर से बाहर निकाला जाता था कि वह पावर खिच के और पावर फुल बन जाता था और इसी म को चंदर्मा के द्वारा प्राफ करते थे तो मित्रों यह एक बेजोर उपाय है आप एक बार करके देखें कि आपका जो जड़ी बुटी काम नहीं करता था वह तेजी से आपका साथ निमाएगा तो मित्रों वीडियो के कमेंट बक्स में जैसिर्राम जरूर लिखें तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिये इजाजत नमस्कार